अच्छी बॉडी बनाने में कितना टाइम लगता है? फ्रेंड्स, अभी आज के टाइम पर ना बहुत सारे लोग जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं अपनी फिजिक बनाने के लिए, अपने muscles बनाने के लिए, लेकिन उनके मन में सवाल होता है कि आखिर हमको कितने महीने तक वर्कआउट करने के बाद हमारे बॉडी में चेंजेस देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में ना मैं आपके सारे डाउट क्लियर करूंगा, आपके सभी सवालों का जवाब दूंगा और वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि ना आपको फास्ट रिजल्ट पाने में मदद करेगा, आपकी बॉडी में ना जल्दी चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ना इस वीडियो में मैं आपको जो भी बताऊंगा सच सच बताऊंगा। मैं चाहूं तो आपको झूठ झूठ बोल के ना चढ़ा भी सकता हूं, गलत गलत इन्फॉर्मेशन भी दे सकता हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि ये करो वो करो, 2 महीने में आपकी बहुत अच्छी बॉडी बन जाएगी, आपके बाइसेप्स बड़े बड़े हो जाएंगे, जो कि मैं नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ आपको एक रियलिस्टिक टाइम फ्रेम दूँ जिसके बदौलत ना आप लोग को उस टाइम में अंदर आपके बॉडी में अच्छा चेंजेस देखने को मिले। तो सबसे पहले जब आप लोग नए नए जिम ज्वाइन करते हो ना, तो उस टाइम पे क्या होता है कि आपको कोई भी एक्सरसाइज का ज़्यादा आइडिया नहीं होता, कौन सी एक्सरसाइज को किस तरीके से माइंड मसल कनेक्शन के साथ किया जाता है। तो आप लोग ये माइंड से निकाल दो कि 2 से 3 महीने में ना आपकी फिजिक अच्छी बन जाएगी। 2 से 3 महीने तो आपको फॉर्म सीखने में टाइम लग जाएगा, आपको सही तरीके से एक्सरसाइज को कैसे करते हैं वो सीखने में लग जाएगा। तो 3 महीने तो आपके यही निकल जाएंगे। लेकिन जो शुरुआत के 3 महीने होंगे ना, तो यहाँ पर आप लोग की बॉडी में ऐसा भी नहीं बोलना कि बिल्कुल भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा, लेकिन आपको क्या होगा, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, आपकी थोड़ी स्टेमिना बढ़ने लग जाएगी। और उसके बाद जैसे आप लोग 6 मंथ तक पहुंचते हो ना, तो आपकी बॉडी में थोड़ा बहुत विजिबल चेंजेस देखने को मिलेगा। जो लोग बहुत ज़्यादा फैट हैं, जिनके बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट है ना, तो उनका फैट भी थोड़ा रिड्यूस होने लग जाएगा। और जो लोग थोड़ा मस्कुलर होना चाहते हैं तो उनके muscles में थोड़ा सा डेफिनेशन दिखना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर जो हम लोग अच्छी फिजिक की बात करें ना, तो कम से कम आपको 1 साल तो वर्कआउट मन लगाकर करना ही पड़ेगा। अगर जो 1 साल से कम के अंदर आप लोग सोचोगे कि हमारी फिजिक वैसी बन जाएगी जैसा लोग बताते हैं, तो आपकी फिजिक वैसी नहीं बन पाएगी। 1 साल के बाद आप लोग की बॉडी में ना बहुत ही अच्छा चेंजेस देखने को मिलेगा, प्रोवाइडेड that कि आप लोग डाइट सही से ले रहे हो। अभी बहुत सारे लोग जिम तो करते हैं लेकिन उनकी डाइट बिल्कुल पुअर होती है, डाइट में ना हाई प्रोटीन होता ही नहीं है। देखो फ्रेंड्स, हमारे muscles कब बिल्ड होते हैं? जब हम लोग अपने बॉडी को हाई प्रोटीन डाइट देते हैं। और प्रोटीन में देखो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि आप लोग वेज और नॉन वेज फूड को कंबाइन करके अपने डेली की प्रोटीन रिक्वायरमेंट को पूरी कर सकते हो। अब डेली की प्रोटीन रिक्वायरमेंट कितनी होती है? आप लोग 1.5 से 2 ग्राम पर KG of your body weight रोजाना प्रोटीन ले। इतना अगर जो आप लोग रोजाना प्रोटीन लोगे ना, तो आपको 6 मंथ के बाद भी आपके बॉडी में बहुत अच्छा चेंजेस देखने को मिलेगा। क्योंकि बिना प्रोटीन के चाहे आप लोग कितना भी वर्कआउट कर लो ना, आपके बॉडी में चेंजेस देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि प्रोटीन ही वो चीज है जो कि आपके muscles को बिल्ड करता है, आपके muscles को मेंटेन करता है और जिम से आने के बाद आपके muscles को रिपेयर करने का भी काम करता है। तो बिना प्रोटीन के तो काम नहीं चलेगा। आइदर आप लोग फूड के थ्रू अपने प्रोटीन रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर सकते हो या फिर आप लोग वे प्रोटीन सप्लीमेंट का भी सहारा ले सकते हो। अब इसके बाद आपको क्या करना है, रेगुलर वर्कआउट करना है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, 2 महीना जिम जाते हैं या 1 महीना जिम जाते हैं, उसके बाद जिम छोड़ देते हैं। तो अगर जो आपका कंसिस्टेंसी नहीं है ना, तो आपकी फिजिक अच्छी नहीं बन पाएगी। क्योंकि देखो किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए ना हमको कंसिस्टेंट होना पड़ता है, हमको रेगुलर होना पड़ता है।
और बॉडी बनाने में भी ना ये रूल लागू होता है कि हमको कंसिस्टेंटली वर्कआउट करना होता है, अपनी डाइट को फॉलो करना होता है और अपने बॉडी को ना एम्पल अमाउंट ऑफ रेस्ट देना होता है। हमारी बॉडी की रिकवरी भी होना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डाइट अच्छे से लेते हैं, वर्कआउट भी करते हैं, लेकिन रिकवरी को थोड़ा बहुत इग्नोर करते हैं। देखो फ्रेंड्स, ये तीन चीज आपको तो ना किसी भी हाल में कंप्लीट करना ही पड़ेगा, डाइट, रिकवरी और फिर ट्रेनिंग। अगर जो इन तीनों चीजों में से ना कोई भी चीज अगर जो एक ज्यादा एक कम हो जाता है ना, तब आपके रिजल्ट पर इसका नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि आप लोग वन ईयर से टू ईयर अगर जो अच्छे से मन लगा के वर्कआउट करते हो ना, तो आपकी फिजिक बहुत अच्छी बनेगी। अभी फिर आपने देखा हो ना, कुछ लोग की बॉडी बहुत ही जबरदस्त होती है, वो आइदर तो वो लोग नेचुरल नहीं होते या फिर जो लोग नेचुरल होते हैं ना, तो उनकी फिजिक को वैसी बनाने में तीन से चार साल का टाइम लग जाता है। तो लेकिन एक से दो साल के अंदर ना आपकी फिजिक बहुत अच्छी बन जाएगी, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।